हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ pancake और ना ये बच्चों का फेवरेट होने वाला है और ये बहुत हेल्दी है क्योंकि ना मैंने इसको आटे से बनाया है, गेहूँ के आटे से। तो शुरू करते बनाना। मैंने पता है क्या करा है, सबसे पहले एक कप आटा ले लिया। एक कप मतलब नाप के आप ले सकते हैं मेजरिंग कप से। मैंने एक साइज़ की कटोरी से एक कटोरी आटा ले लिया और उसी कटोरी से डेढ़ कटोरी दूध हमने इसमें ऐड करना है। दूध या तो आप इसमें गुनगुना ऐड करें या जो रूम टेम्परेचर में रखा हुआ दूध है वो ऐड करके इसको धीरे धीरे आटे में ऐड करके मिक्स करते रहना है। एक स्मूथ सा पेस्ट बनना चाहिए, कोई भी लम्स नहीं रहने चाहिए। फ्रिज में रखा हुआ ठंडा दूध जो होता है वो इसमें यूज़ नहीं करना है। तो यहाँ देखो बिल्कुल आटा सॉफ्ट होने लग गया है ना, और आटे में ना लम्स नहीं रहने चाहिए। अभी भी आपको इसमें गुठलियाँ दिख रही है ना थोड़ी थोड़ी सी, तो मैंने यहाँ पे थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करके इसको अच्छी से फेंट लिया है। हल्के हल्के हाथ से फेंटना है, बहुत ज़ोर ज़ोर से फेंटना नहीं है। और अब देखो गुठलियाँ कम हो चुकी है। अभी हमें क्या करना है ना, इसमें चीनी भी ऐड कर देंगे। और चीनी मैं इसमें अभी ऐड कर रही हूँ इसलिए क्योंकि मैं चीनी ऐड कर रही हूँ। अगर पाउडर शुगर आप ले रहे हैं ना तो वो बाद में भी ऐड कर सकते हैं। चीनी अच्छे से गल जाएगी ना अभी, तो मैंने चीनी इसमें ऐड कर ली है। चीनी अपने हिसाब से आप ऐड कर लेना जितना भी आप खाते हो मीठा। और साथ में मैंने इसमें आधी छोटी चम्मच से भी कम इलायची का जो पाउडर होता है ना वो इसमें ऐड कर लिया है। बस इसको मिक्स करके हमें छोड़ देना है आठ से दस मिनट के लिए, ताकि जो हमारा आटा है ना अच्छे से सेट हो जाए। इसको ढककर हम लोग छोड़ देंगे। आज मैं बना रही हूँ Banana pancake. तो पता है मैंने क्या किया है, एक बनाना लिया है, इसमें सिर्फ एक ही बनाना हम डालेंगे। एक कटोरी आटे में एक केला डालना है, इससे ज़्यादा मत डालना, नहीं तो ओवर आ जाएगा टेस्ट, सिर्फ केले केले का आएगा। तो एक बैलेंस टेस्ट करने के लिए हमें एक कटोरी आटे में एक एक केला डालना है, ठीक है। और केले को इतने अच्छे से मैश करना है ना, बिल्कुल भी उसमें लम्स गुठलियाँ नहीं दिखनी चाहिए। अगर आपके पास मैशर है तो इस तरह से मैश करना, अगर मैशर नहीं है तो आप इसको मिक्सी में पीस लेना, लेकिन हाथ से मत करना क्योंकि हाथ से ना फिर उतनी फिनिशिंग नहीं आती है pancake में। तो देखो बिल्कुल ऐसा पेस्ट जैसा बनना चाहिए केले का। बस केला रेडी हो चुका है और वहाँ पे टाइम भी हो चुका है उसका, आठ से दस मिनट हो चुके थे। तो मैंने उसका ढक्कन उतार के फिर पता है केले को ऐड कर दिया और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी से। ये केक पता है इतना टेस्टी बना था ना, pancake इतना टेस्टी बना था, बच्चे तो बार बार मांग मांग के खा रहे थे और बड़ों को भी बहुत पसंद आया। तो देखो केला डालते ही ना ये थोड़ा वैसा नहीं हो गया, फ्लफ़ी टाइप का थोड़ा सा क्या कहेंगे, फूला फूला टाइप का हो गया ना। बस इसके बाद मैं इसको एक मिनट के लिए और ढक दूँगी, फिर खोलना है। फिर लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे बेकिंग पाउडर एक चम्मच, मुझसे थोड़ा सा गिर गया था, और थोड़ा सा दो चुटकी के करीब बेकिंग सोडा, इससे ज़्यादा नहीं डालना है। ये लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे। बस इसको हल्के हाथों से मिक्स करके ये बैटर हमारा रेडी है। अगर आपको थोड़ा गाढ़ा लग रहा है तो थोड़ा सा दूध इसमें और ऐड कर देना, एक दो चम्मच, और ये बिल्कुल परफेक्ट है। इसकी जो कंसिस्टेंसी है ना, इतनी होनी चाहिए, इससे ज़्यादा मत करना, नहीं तो बिल्कुल बह जाएगा बैटर, फैल जाएगा pancake. और मैंने वहाँ पे एक तवा ले लिया है, तवे को गरम करना है, बहुत ओवर हीट नहीं करना है, मीडियम फ्लेम पे गरम करके ऑयल से इसको ग्रीस करना है, या आप घी भी डाल सकते हैं, मैंने यहाँ तेल डाला है। इसको एक ही बार ग्रीस करेंगे और सारे pancake फिर ऐसे बनाते रहेंगे। बस बैटर डाल दिया, वो खुद ही फैल जाता है गोल गोल। उसको ढक लेंगे दो मिनट के लिए, लो फ्लेम में पकाना है। जैसे इसका ऊपर का भाग सूख जाएगा ना, देखो ये सूख गया ना, तो जैसे छेद छेद हो जाए ये सूख जाएगा। इसको पलटना है, अगर पलटे ना ना आपसे तो चम्मच को उल्टा करके करना या चाकू से हल्का हल्का साइड साइड से इसको कर देना इस तरह से, फिर पलट लेना, आराम से हो जाता है। आपको ना पलटने से पहले एक काम करना है, जो वो वाली साइड है ना इसकी, उसमें भी हल्का सा घी लगा के फैला लेना है, हल्का सा, आधी चम्मच से भी कम, बहुत कम सा घी लगा लेना है उसमें। फिर उसको एक मिनट के लिए ढक के सेकना है लो फ्लेम पे, इस टाइप से हो जाएगा। तो ये अच्छे से पक चुका है दोनों साइड से, बस रेडी हो चुका है और एक pancake रेडी हो चुका है। ऐसे मैंने सारे pancake बना लिए थे। आपको फिर से तेल फैलाने की ज़रूरत नहीं है, मतलब ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको लगे कि तवा सूख चुका है तब आप हल्का सा तेल डाल के ग्रीस कर सकते हैं या घी डाल के। तो मुझे तो ठीक लग रहा था तवा, तो मैंने उसी में बैटर डाल लिया। बस इस इस तरह से घी लगा लेंगे इसमें दूसरी साइड में, और फिर इसको पलटेंगे। फिर इसके बाद ढक्कन लगा के एक मिनट के लिए इसको भी पका लेंगे। बस pancake रेडी हो गया। इस टाइप से ना आप निकाल लेना साइड से, बहुत आसानी से निकल जाता है, चिपकता नहीं है। आप इसको गर्मा गर्म खाएंगे ना, बहुत ही टेस्टी लगता है। और फिर मैंने सारे pancake निकाल लेने हैं, और बच्चे तो ना बनते बनते इतने मांग रहे थे कि अभी दे दो, अभी दे दो। फिर मैंने थोड़ा रोका, मैंने कहा चलो यार थोड़ा सा सजाने दो मुझे भी, फिर देती हूँ। फिर मैंने pancake निकाल लिए। फिर उसके बाद क्या किया मैंने, इसको ना सजाया थोड़ा सा चॉकलेट से। आप चाहे तो इसको हनी से भी सजा सकते हैं। तो pancake देखो इतने ढेर बन चुके हैं। इसको हम लोग थोड़ा सा बनाना के स्लाइसेस से इसको सजा देंगे, और ऊपर से आप ना शहद डाल सकते हैं इसमें, और syrup आता है ना वो उससे भी स्प्रेड कर सकते हैं।
या chocolate syrup.
तो बहुत ही टेस्टी बने थे। अगर आप चैनल में नए हैं तो ना प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं ऐसी नई नई recipes के साथ और आसान सी recipes के साथ आते रहती हूँ। और हाँ यार, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ना, ताकि जो भी मैं वीडियो डालूँ ना वो आप तक पहुँच जाए सबसे पहले।
वो सब्सक्राइब बटन होता है ना, उसके बगल में जो घंटी का निशान होता है ना, आ, उसमें ऑल में क्लिक करना, ताकि मैं जब भी कोई भी वीडियो डालूँगी ना सबसे पहले आप ही देखोगे उसको। देखो यहाँ पे इतना सॉफ्ट सा pancake बन के रेडी हुआ है और बहुत टेस्टी था। मैं बार बार कह रही हूँ ज़रूर ट्राई करना। Thank you.